हाय गाइस, हेलो बच्चे पार्टी, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। माय डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास एक चैप्टर है wave optics. Wave optics में बेसिकली तीन टॉपिक्स हुआ करते थे, interference, डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन, जिसमें से डिफ्रैक्शन को तो अभी पूरा का पूरा कट कर दिया गया, सॉरी पोलराइजेशन को तो अभी पूरा का पूरा कट कर दिया गया है। अब बचता कौन कौन सा है? interference और डिफ्रैक्शन, interference एंड डिफ्रैक्शन। तो आज की इस वीडियो में interference से रिलेटेड कहानी पढ़ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक चीज इसमें रिड्यूस्ड भी है, उसको भी बता दूंगा, तो एक बार ये देख लो जरा, देखते हैं कितनी देर में ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो पाता है। माय डियर स्टूडेंट्स, टॉपिक शुरू करने से पहले मैं Vinod Kumar Behl आप सभी बच्चों का एक बार इस चैनल में फिर से स्वागत करता हूं। आप सभी बच्चों को एक बार टेलीग्राम चैनल फॉलो करना है, टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना है जिसका नाम है Physics On Your Tips. बच्चे, टेलीग्राम चैनल का नाम है physics on your tips, right है जी, Physics On Your Tips. बच्चों, इस चैनल में जो है आप लोगों को सारे के सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स, जितने भी आपके पीडीएफ से सब चीज आपको यहां से मिल रहा होगा। बच्चों एक बारी आगे बढ़ते हैं, आपको बता दूं मैं कि interference क्या होता है। interference से पहले मैं आपको जरा एक बारी वेव्स के बारे में थोड़ा सा बता दूं। एक बारी मैं जरा आप लोगों को वेव्स के बारे में थोड़ा सा बता दूं बेटा, किसके बारे में बता दूं? वेव्स के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूं। देखिए, अगर मेरे पास वेव्स है बेटा, एक बारी जरा मैं इसकी ब्राइटनेस को थोड़ा सा ठीक कर लूं सो दैट शायद थोड़ा सा हमारा ये ठीक हो जाए। I guess this is now okay. हाँ, थोड़ा सा वो ब्राइट ज्यादा दिख रहा था जी। तो आप देखिए, अगर मैं वेव्स के बारे में बात करता हूं आपसे, ये जनरली हमारे पास साइनोसॉइडल wave होता है जो हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसमें दो पार्ट्स हो सकते हैं ना, देखिए, या तो एक wave के ऊपर दूसरे wave को जब चलता है, यहां पर ना दो चीजें होती है, इसको बोलते हैं क्रेस्ट, इसको बोलते हैं ट्रफ।
जब क्रस्ट क्रस्ट के ऊपर चलता है तो उसका एम्पलीट्यूड का जो मैग्नीट्यूड है वो बढ़ जाएगा। सिमिलरली, सिमिलरली जब ट्रफ के ऊपर ट्रफ चलता है तो उसका भी जो मैग्नीट्यूड होगा वो बढ़ जाएगा। बट व्हेनेवर क्रस्ट के ऊपर ट्रफ चलता है तो स्टेशनरी wave बनती है अगर एम्पलीट्यूड सेम है, अगर एम्पलीट्यूड का मैग्नीट्यूड सेम है बच्चा पार्टी। गॉट इट? तो यहां पर जो है ना interference क्या कह रहा है, कह रहा है सर एक सेम मीडियम में सेम डायरेक्शन में यदि दो वेव्स ट्रैवल कर रही है, दो वेव्स ट्रैवल कर रही है बट दोनों वेव्स की फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, फर्स्ट थिंग, और दोनों वेव्स जो है सेम फेज या जीरो फेज के साथ ट्रैवल करने चाहिए, मतलब या तो उनके बीच में कांस्टेंट फेज हो या जीरो। ये फेज का क्या मतलब मैं आपको ये बताऊं, देखिए देखिए एक wave ऐसे जा रही है बेटा, दूसरी wave ऐसे जा रही है और तीसरी wave ऐसे जा रही है। अगर मैं आपको बताऊं, अगर मैं आपको बताऊं तो ये wave वन, ये wave टू और ये wave थ्री। बेटा ये जो wave वन है ना, इसमें और इस wave टू में डिफरेंस कितना है? ये जब चला था तो जब एक पार्ट, एक मतलब एक लैम्डा कंप्लीट हुआ तब जाके इसका स्टार्ट हो रहा है, यानी जीरो, वन एटी, थ्री सिक्सटी। इस और इसके बीच में 360 डिग्री का फेज डिफरेंस है। इस, इस वाली और इस वाली के बीच में 180 डिग्री का भाई, हाँ है ना? क्या मेरी बात समझ में आ रही? क्योंकि बड़ी सिंपल सी बात है यार, ये इधर से स्टार्ट हुआ, ठीक है, या आप इसको ना ऐसे स्टार्ट करो, ज्यादा तुमको और अच्छे से समझ में आएगा अगर आप इसको ऐसे स्टार्ट करो तो।
ये यहां से स्टार्ट हुआ ना, यही से स्टार्ट कर लो, भले यहां से ऐसे स्टार्ट कर लो बेटा, देख रहे हो ना, इधर से स्टार्ट हुआ, इसका मतलब इस wave का कहीं ना कहीं ये ऐसे स्टार्ट हुआ होगा। I hope this is clear to you. तो अपना असल कहानी हो गया कि जब भी दो वेव्स एक मीडियम में ट्रैवल कर रही है, they are superposing on each other, एक दूसरे के ऊपर जा रही है, and they are having zero और constant phase difference in between them, there is redistribution of intensity. कुछ रीजन है जहां पर इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है, कुछ रीजन है जहां पर इंटेंसिटी मिनिमम होती है। उसके बिहाफ पे जो है हमने अलग-अलग तरीके के interference डिफाइन कर ली। सो फर्स्ट थिंग, सबसे पहली बात क्या है इसका definition, that when two waves having two waves of same frequency having zero or constant phase difference superpose on each other, their intensity gets redistributed, becomes maximum at some point and minimum at some point, becomes maximum at some point and minimum at some point. और इसको आपने नोट कर लिया होगा। अगर इसके बिहाफ पे हम देखा जाए तो interference कायदे से दो तरीके का हो गया। एक आपका कंस्ट्रक्टिव interference और एक आपका डिस्ट्रक्टिव interference. एक कंस्ट्रक्टिव interference, दूसरा डिस्ट्रक्टिव interference, दूसरा डिस्ट्रक्टिव interference. सर कंस्ट्रक्टिव में क्या है, सर डिस्ट्रक्टिव में क्या है? इधर इंटेंसिटी जब मैक्सिमम हो, मतलब ये, मतलब ये कि भैया क्रस्ट क्रस्ट के ऊपर या ट्रफ ट्रफ के ऊपर, मतलब क्रस्ट क्रस्ट के ऊपर या ट्रफ ट्रफ के ऊपर, तब आपका इंटेंसिटी मैक्सिमम होता है। डिस्ट्रक्टिव interference में भैया क्रस्ट प्लस ट्रफ या फिर वही उल्टा हो गया, ट्रफ प्लस क्रस्ट, बात तो एक ही है, तब होता है इंटेंसिटी मिनिमम, तब होता है सर इंटेंसिटी मिनिमम, और जब इंटेंसिटी मिनिमम होता है तो उस केस में डिस्ट्रक्टिव interference. तो यार अगर ऐसी बात है तो हमें कंडीशंस फॉर interference देखनी पड़ेगी, तो हमें कंडीशंस फॉर interference देखनी पड़ेगी। सो, सो बच्चों, सो गाइस, कंडीशंस फॉर interference, इसमें सबसे पहले पहले तो मैं आपसे यही कहूँगा कि एक wave जब दूसरी wave के ऊपर सुपरपोज कर रही थी तो उसमें पहली wave का कुछ एम्पलीट्यूड था, दूसरे का कुछ एम्पलीट्यूड था, ठीक है ना। दोनों को ऐड किया वेक्टोरियली तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आया। मतलब अगर आप देखोगे, अगर मैं इसका y1 मानूं, इसका y2 मानूं और ये कुछ y मान लूं, तो y जो है that is the vectorial sum of displacement of both the waves which are superposing. बात समझ में आ रही है? सो कंडीशंस फॉर interference. तो सबसे पहले पहले भैया एम्पलीट्यूड की बात करते हैं ना, ठीक है ना। देखिए मान लेते हैं y जो है वो a1 sin omega t है, और दूसरी wave में देखिए जीरो फेज डिफरेंस थोड़ा आसान हो जाता है, हम थोड़ा सा कुछ फाई का फेज डिफरेंस रख के चलते हैं। यूं समझ लीजिए कितना भी degree, 30 degree, 40 degree, 50, 45 degree, 60 degree, 90 degree, जितना भी अपनी मर्जी। अब सबको पता है कि भाई नेट डिस्प्लेसमेंट अगर देखना होगा तो दोनों को ऐड करना होगा। मैंने कहा ये भी बात ठीक है, यानी this is going to be A one sine omega t plus A two sine omega t plus phi बेटा, plus A two sine omega t plus phi. And if I will say, if I will say, तो मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि sin A plus B is equals to sin A cos B plus cos A sin B. So this is becoming A1 sin omega t plus A2, now sin A plus B. So sin omega t cos phi plus cos omega t sin phi, but A2 भी साथ में रहेगा। Sin A cos B plus cos A sin B, cos omega t sin phi, ये भी ठीक है। यहां से मैं क्या कर रहा हूं, sin omega t common ले रहा हूं। So A1 plus A2 cos phi sin omega t plus A2 cos omega t sin phi, A2 sin phi cos omega t कर लो, A2 sin phi cos omega t, ठीक है। मुझे तो फाइनल एम्पलीट्यूड चाहिए, तो उसके लिए मैंने क्या किया, इस टर्म को भी कैपिटल ए के फॉर्म में बोला, इसको भी, बाकी तो cos omega t sin omega t. So I am telling you this thing कि यहीं पर मैं क्या करने वाला हूं, let A1 plus A2 cos phi is A cos theta, is A cos theta and A2 sin phi is A sin theta. भैया ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया।
I guess यहां तक सबको समझ में आ गया मैं क्या कर रहा हूं। Now what will I do? Squaring and adding first and second. So this is going to be A1 plus A2 cos phi का whole square plus A2 sin phi का whole square is equals to square मारो, so a square cos square theta plus a square sin square theta. I guess this is clear. खोलो इसको, a1 square plus a2 square cos square phi plus a2 square sin square phi equals to, इसको ऊपर ही लिखो a square sin square theta, अब जब जगह है तो लिख लो, a square कॉमन डालो sin square theta plus cos square theta. Done है जी, सही है sir. A1 square plus a2 square common डालो cos square phi plus sin square phi equals to a square, क्योंकि ये वन है and this is also one. ये तो खुल गया, plus two one A two, two A one A two cos phi भी तो आएगा यहां पर, ठीक है ना। तो एक काम करो भाई, इसको जरा दोबारा कर लो क्योंकि यार जगह छोटी रह गई हमारे पास, जगह छोटी रह गई, ठीक है ना। मैं ना एक काम करता हूं, नेक्स्ट पेज में इसको कंटिन्यू कर रहा हूं, ठीक है। यहां तक आप लोग नोट डाउन कर लो, इसको नेक्स्ट पेज में कंटिन्यू कर रहा हूं, राइट, जगह थोड़ी छोटी है। So A one square plus A two square cos square phi plus two A one A two cos phi, A plus B का whole square is equals to A square common लेकर ब्रैकेट में cos square theta plus sine square theta, ठीक है जी। ये हो गया वन, इधर से प्लस आपने क्या किया है, plus A two square sine square phi भी तो है, plus A two square sine square phi भी तो है, ठीक है जी। तो इधर से आपने ए वन स्क्वायर लिखा, इसका ए टू स्क्वायर कॉमन लेकर ब्रैकेट में cos square phi plus sine square phi plus two A one A two cos phi बराबर ए स्क्वायर, ये भी तो वन हो गया। So this is going to be A one square plus A two square plus two A one A two cos phi बराबर ए स्क्वायर। या तो ये, या फिर sir A is under root of A one square plus A two square plus two A one A two cos phi बेटा, या फिर ये, या फिर ये। I hope this is very very clear to you all बच्चों। मेरे हिसाब से इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप लोगों को। डन है जी, कोई प्रॉब्लम वाली बात तो नहीं है। सो दिस इज आपका एम्पलीट्यूड। अब इसके बाद अगर देखेंगे तो इंटेंसिटी वाली पार्ट आ जाती है। इंटेंसिटी क्या है? सो आई से दिस कि intensity is directly proportional to A square. I is directly proportional to A square. मानी आई को मैं के ए स्क्वायर भी लिख सकता हूं, आई को मैं के ए स्क्वायर भी लिख सकता हूं बेटा। तो आपने क्या लिखा है? ए स्क्वायर बराबर A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. मैंने कहा यार एक काम करो, multiply K by both sides. तो ये हो गया के ए स्क्वायर बराबर K A one square plus K A two square plus two. देखिए के आएगा तो के को मैं क्या लिख सकता हूं, root K A one root K A two, because root K root K तो के ही होता है, cos phi. So this is I बराबर I one plus I two plus two. देखिए ये रूट के ए वन है, अगर K A one square I है तो ये रूट आई वन हो गया, ये रूट आई टू हो गया, and this is cos phi. I hope this is clear. I hope this is very very clear to you. So I is I one plus I two plus two root I one I two cos phi, cos phi. I one भी सेम, आई टू भी सेम, यहां पर डिपेंड किस पे करेगा, इस वाले टर्म पे। ये वाला टर्म जो है ना, यही हमें बताएगा interference कैसा है। सो, इसलिए two root I one I two cos phi, इसको बोलते हैं interference टर्म।
इसको बोलते हैं interference टर्म बच्चे। क्या बोलते हैं इसको? Interference टर्म। इसको बोलते हैं interference टर्म बच्चे। इस टर्म के बिहाफ पे डिसाइड होता है, इस टर्म के बिहाफ पे डिसाइड होता है वेदर interference इज कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव। सो आओ देखो जरा, सबसे पहले पहले कंस्ट्रक्टिव interference, सबसे पहले पहले कंस्ट्रक्टिव interference, राइट बच्चों। कंस्ट्रक्टिव में क्या होगा? कंस्ट्रक्टिव में क्या होगा? Two root I one I two cos phi वाली कहानी है यहां पर। हाँ सही है, फिर तो आसान है, कोई मुश्किल वाली बात तो है नहीं है सच। Two root I one I two cos phi है ना, so two root I one I two cos phi. Sir इसमें इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है, ये भी ठीक है। और आपने बोला that I is I one plus I two plus two root I one I two cos phi, मैंने कहा ये भी बात ठीक है। तो ये जो interference टर्म है ना, ये डिसाइड करेगा, तो इसका मतलब ये वाला टर्म जो है मैक्सिमम होना चाहिए। ऐसी बात है, इसका मतलब तो एक ही बात हो गई भैया, cos phi should be maximum, maximum मानी प्लस वन, और cos phi वन होता है का मतलब phi आपका zero degree, 360, two pi two pi add करते रहो, ये तो फेज डिफरेंस हो गया। लेकिन आपको याद है जब wave ऐसे जा रही थी ना बेटा, आपको एक बात बताऊं, जब wave हमारी ऐसे जा रही थी ना बच्चे, तो इस केस में कुछ ऐसा भी होता है, देखो कि एक wave जब दूसरे wave के ऊपर ऐसे करती है ना, तो फेज डिफरेंस भले ही आपका 360 था, लेकिन पाथ डिफरेंस भी तो लैम्डा था, ये लैम्डा बाद है, है ना, ये पाथ डिफरेंस, ये, ये जो वेवलेंथ है लैम्डा। तो यहां पर मैं एक बार पाथ डिफरेंस भी निकालना चाहूंगा। देखिए phase difference 0 2 pi 4 pi and so on. देखिए if phase difference is 2 pi then path difference is lambda. यदि फेज डिफरेंस फाई है तो पाथ डिफरेंस कितना होगा? समथिंग पी, कुछ पी हो गया मान लो, या फिर इसको ऐसा लिखो ताकि फिर आप कंफ्यूज ना हो। Then path difference is P, then path difference is lambda. Right बच्चों, कोई प्रॉब्लम वाली बात तो नहीं। यदि फेज डिफरेंस 2 पाई है तो पाथ डिफरेंस पी है, यदि फेज डिफरेंस फाई है तो पाथ डिफरेंस लैम्डा है, तो पाथ डिफरेंस लैम्डा है बेटा। तो सर आप देखिए ना, आप देखिए मैं इसको डिवाइड कर लूं, देखिए P के साथ लैम्डा डिवाइड अगर मैं कर रहा हूं टू पाई से, तो इसको डिवाइड कर दो फाइव से। अब यहां से आप कोई भी फॉर्मूलाज बना लो, चाहे तो आप P बराबर two pi lambda by five बना लो, चाहे तो आप फाइव बराबर, ठीक है ना, ये हो गया ना, प्रॉब्लम क्या है, बस हो तो क्या। अब यहां से हम पाथ डिफरेंस देख लेते हैं। देखिए ये फेज डिफरेंस है, पाथ डिफरेंस देख लेते हैं। फाइव की जगह जीरो डालो तो जीरो हो गया भाई ये तो। एक मिनट, कुछ गड़बड़ कर दी ना शायद हमने, शायद हमने कुछ गड़बड़ कर दी। हाँ यहां पर डिवाइड कर दो ना, सेम कर दो। एक मिनट, पाथ डिफरेंस बाय, ओहो उल्टा कर दिया। यहां पर पाथ, मैं वही कह रहा हूं क्या हो गया, यहां पर लैम्डा यहां पर पी, ठीक है done. So two pi by five is equals to lambda by P. So यहां से आप कह सकते हो P is lambda phi by two pi, P is lambda phi by two pi. देखो भाई P कैसे होगा, इसमें अगर फाई की वैल्यू जीरो तो जीरो, फाई की वैल्यू टू पाई तो टू पाई से टू पाई कट जाएगा लैम्डा, फाई की वैल्यू फोर पाई तो भैया फोर पाई यानी टू लैम्डा, और ऐसे करते करते आप चलो सो ऑन तक एन लैम्डा हो जाएगा आपका। क्या हो जाएगा भैया, एन लैम्डा हो जाएगा। So interference is constructive if phase difference is 0, 2 pi, 4 pi, so on, and path difference is n lambda. Path difference is n lambda. Got it, guys? Now, destructive interference. Now, destructive interference. Destructive क्या बोलता है हमसे? Destructive interference क्या बोलता है हमसे? कि sir intensity should be minimum. उसका तो मतलब ये हो गया कि जो ये वाला टर्म है two root I one I two cos phi, ये मिनिमम हो जाए, मानी जो ये कॉस फाई वाला टर्म है मिनिमम मतलब माइनस वन, और माइनस वन का मतलब हो गया ये 180 degree, 360, 180 plus 360 plus 360 plus 360 and so on. अभी तो आपने किया कि सर P बराबर lambda phi by two pi, अभी तो आपने किया सर P बराबर लैम्डा फाइव बाई टू पाई, अगर मैं इधर डालूंगा तो पाथ डिफरेंस क्या आएगा, फाइव अगर फाइव को अगर पाई डाल दिया तो lambda by two, then three pi डाल दूंगा तो थ्री लैम्डा बाई टू, फिर फाइव लैम्डा बाई टू, फिर seven lambda by two, so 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 on. यहां पर क्या मिलेगा, two n minus one lambda by two, क्योंकि अगर मैं एन को वन डालता हूं तो दो दूनी चार माइनस एक, दो एक कम दो माइनस एक तो लैम्डा बाई टू, एन को टू डालूंगा तो थ्री बाई टू, एन को थ्री डालूंगा तो seven five by five lambda by two. तो आपको पता चला कि सर interference डिस्ट्रक्टिव कब है, जब फेज डिफरेंस ये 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 है, ऐसे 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 ऐसे। सो interference क्या हुआ, दो सेम फ्रीक्वेंसी और उनके बीच में जीरो या कांस्टेंट फेज डिफरेंस का सुपरपोजिशन। ये एम्पलीट्यूड के लिए कंडीशन हो गया, ये उसका फॉर्मूला हो गया, ये आपका इंटेंसिटी का फॉर्मूला हो गया I one plus I two plus and so so on. उसके बाद आपका कंस्ट्रक्टिव interference, उसके बाद आपका डिस्ट्रक्टिव interference. एक टॉपिक है theory of displacement fringes, theory of fringe width, sorry displacement बोल रहा हूं, theory of fringe width, theory of fringe width. ये जो है ना बेसिकली इसका पहले डेरिवेशन पूरा करते थे हम, अब इसका सिर्फ और सिर्फ आपको एक्सप्रेशन करना है बच्चे, अभी हमें सिर्फ और सिर्फ इसका एक्सप्रेशन करना है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? I hope this is very clear to you, है ना बच्चों? ये तो हो ही गया। एक लास्ट चीज जो हमारी बची है, अब बस एक मिनट के लिए इंतजार कर लो, है ना, फिर मैं आपको बताता हूं। अरे फाइल नेम कहां से चला गया यहां से। सो, बच्चों, my name is Vinod Kumar Behl and I am your physics educator. मैं आप सभी बच्चों को physics पढ़ाता हूं यहां पर। CEO at AVJMS Educare Private Limited, running school project in Dwarka International School and visiting faculty at ALLEN ROHTAK. अगर अभी तक आप लोगों ने Unacademy का Subscription नहीं लिया तो आप लोग ले सकते हैं, जहां पर आपको मिलता है raise hand feature, unlimited doubt पूछ सकते हैं आप कभी भी किसी भी समय पर आस्क डाउट फीचर में। Unacademy Subscription, प्लस के सारे बेनिफिट्स मिलेंगे आपको। बस आप सभी बच्चों को यहां पर कोड यूज करना रहेगा वीके आर्मी, आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप एक होम ट्यूशन जैसी फीलिंग चाहते हैं तो आपको आइकॉनिक Subscription, जिसमें आपको कोड यहां पर भी वीके आर्मी ही यूज करना रहेगा, आपको यहां पर भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल रहा होगा। राइट बच्चा पार्टी। लास्ट आप लोग फिर से बता दूं, Telegram channel physics on your tips join कर ले बच्चों, क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी है। बाकी मैं आप लोगों से मुलाकात करता रहूंगा। मिलते हैं आपके अपने अगले टॉपिक में। आज के लिए इतना ही काफी है। टिल देन अच्छे से पढ़ाई करते रहे। वीडियो अच्छी लगी तो भाई आप लाइक कर देना, लेक्चर को शेयर जरूर करना और चैनल को Subscribe कर देना। मुलाकात करते हैं आपसे आप ही के अगले वीडियो में। टिल देन अच्छे से पढ़ाई करते रहे। ऑल द बेस्ट बच्चा party. Bye guys, bye all, yes, जय हिंद।